हाई गाईज वेलकम बैक तू माई चैनल कोविट की वेक्सिन के लिए हमें अपनी गौवर्मेंट बार बार बोले जा रही है क्या वेक्सिन लगवालो सेकेंड डोस लगवालो फुली वेक्सिनेटिड हो जाओ हमारे बिहार के ब्रह्म दिवा ने इस बात को कुछ जादा ही सीरियसली ले लिया और इन्होंने बिहार के वेक्सिनेशन डेटा पर भी सवाल उठा दिये हैं बिहार के एक सेटिजन हू इस 84 यर्स ओल तुक 12 कोविड-19 वेक्सिन्स इन 11 मुंस जी हां उन्होंने 12 कोविड-19 की वेक्सिन सिर्फ मात्र 11 महीने में उन्होंने लगवाई है 12 वेक्सिन यहां हमसे एक निचे लिजा रही है हमसे दूसरी लगवानी की हिम्मत नहीं है और जनाब 12 वेक्सिन लगवा चुके हैं अरे लानत करो यंग्स्टर्स ओफिशल्स की माने तो उन्होंने 12 वेक्सिन अलग-अलग टेट्स पे लगवाई साथ ही साथ अलग-अलग ID कार्ट से भी लगवाई उन्होंने 2 ID कार्ट से वेक्सिन्स लगवाई जिसमें 9 थी उनकी अ ब्रह्मदेव जी ने इतनी सारी वैक्सिंस आखिर क्या रिजन था उनके इतनी वैक्सिंस लगवाने का उनका कहना था कि वैक्सिंस लगवाने के बाद उन्हें जॉइंट पे नहीं हो रहा था और उनकी एपिटाइट भी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गई थी तो इसलिए बार-बार वैक्सिंस लगवाते थे और उनका कहना था कि वह अभी तक भी लगवाते रहते अगर उन्हेन कोई पकड़ता नहीं तो ब्रह्मदेव जी नमस्कार हो आपको शाषात डंडवत्प्रणाम तुम्हें ब्रह्मदेव जी यहां हमसे एक के बाद मेरे से तो दूसरी जहली भी नहीं गई और यहां देखो 84 एर्स के ब्रह्मदेव जी बारा बारा वैक्सिन्स लगवा रहे हैं IPC के तहत उन पे FIF दर्ज हुई है सेक्शन 188, सेक्शन 419 और सेक्शन 420 के तहत उन पे मुकदमा चलेगा आती साथ हेल्थ ओफिशियल्स पे भी कारवाई की जाएगी ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और अगर कोई ब्रह्मदेव जी की तरह ऐसे सस्ते नशे कर रहा है तो प्लीज किर्पया गरे के रोक जाओ क्योंकि यह आपकी हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है चाहे आपको उससे शोट टम कितना भी अच्छा लग रहा हो और अगर आपके आसपास कोई ऐसे चीज़े कर रहा है तो उसको रोको जैसा आपके डॉक्टर साब को कहते हैं वैसे ही उसके अकॉर्डिन चीज़े करो अपने इसाब से कुछ भी मत करो जान है तो जाहान है खेल मत करो अपनी जिंदगी के साथ पाई